ओए होए होए होए, laser के अगले सेशन के अंदर आप सभी का स्वागत है। इस बाबा जी की दरबार के अंदर आप सभी का स्वागत है। भाई साहब और बहन जी, ये fadu engineer योयो वाला जो चैनल है ना जनाब, आपको याद दिला दूं, फिजिक्स के साथ साथ mechanics शुरू हो चुकी है, BEE की वीडियोस आ रही है, केमिस्ट्री की वीडियोस भी आने वाली है अगले वीक के अंदर अंदर। तो भाई साहब मचाने के लिए रेडी हो जाइए। और मैथमेटिक्स, उसके लिए आप अपने मेन चैनल पे नहीं गए तो क्या कर रहे हो जनाब, वो चैनल को भी सब्सक्राइब होना चाहिए। और सबसे पहले तो ये अपने दरबार को सब्सक्राइब करिए, जो व्हाइट कलर वाला जो बटन है, सफेद वाला बटन, कुछ भी फेंक के मारो या खुद बैठ जाओ, लेकिन सब्सक्राइब हो जाना चाहिए जनाब। और उसके साथ साथ आपके प्यार भरे लाइक की जरूरत है, और अपने दोस्तों के साथ, अच्छा नहीं भी है दोस्त फिर भी शेयर करना ना भूलिए। तो चलिए, लास्ट टाइम अपन ने laser इस टॉपिक के अंदर क्या पढ़ा था, अगर आप ढंग तरीके से ऑब्जर्व करते हो, हर दिन अपने वीडियोस आ रहे हैं, laser टॉपिक को इतना डिटेल में पढ़ा रहे हैं, हर चैप्टर के इतने ही डिटेल वीडियो आ रहे होंगे, तो चिंता मत करिए, आपके फाइनल एग्जाम तक सारी सारी सिलेबस को हम कवर कर रहे होंगे। ठीक है जी। सो laser चैप्टर के अंदर लास्ट टाइम अपन ने देखा था ऑप्टिकल पंपिंग क्या होता है, है ना, ऑप्टिकल पंपिंग क्या होता है, ठीक है ना। Hopefully remember, optical pumping क्या होता है, पंपिंग, हाँ, ज्यादा लोअर एनर्जी स्टेट से हायर एनर्जी स्टेट पे अपने को उसको क्या कर देना है, भेज देना है जनाब, ताकि हायर एनर्जी स्टेट पे वो क्या हो जाए, मेटास्टेबल हो जाए, और मेटास्टेबल उसको फील हो जाए, ओ हो मैं तो सातवें आसमान पे हूं, और सातवें आसमान के बाद उसको सीधा लोअर एनर्जी लेवल पे आएंगे तो फोटोन क्या होगा, रिलीज होगा, जिसको हम क्या कहते हैं, अरे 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 वो जो छोटे छोटे बच्चे घूम रहे हैं वो भी आंसर दे रहे हैं, पॉपुलेशन इन्वर्जन कहते हैं जनाब। यही पॉपुलेशन इन्वर्जन को और डिटेल में और पंपिंग का दूसरा टाइप अपन पढ़ने के लिए आज मिले हैं, कॉल्ड एज इलेक्ट्रिकल पंपिंग। अब है ना, लोगों को लगता है इलेक्ट्रिकल पंपिंग का सीधा सीधा मीनिंग होता है सर इधर कोई इलेक्ट्रॉनिक्स वाला पार्ट है क्या? देखो भैया, बाहर वाली कोई करंट वाला पार्ट है नहीं, लेकिन अंदर ही अंदर बहुत गोलमाल होने वाला है, बहुत कॉन्सेंट्रेटली सुनिए। Electrical pumping is a method of laser pumping obviously that uses an electric current, that uses an electric current, electric current use करता है to excite electrons in a laser's gain medium. उस पर्टिकुलर मीडियम के अंदर वो इलेक्ट्रिकल करंट को इस्तेमाल करेगा, किसके लिए?
हाँ, सही कहा, लोअर एनर्जी के जो आपके एटम्स रहेंगे उसको हायर एनर्जी पे लेकर जाने के लिए, to pump, to excite that electrons, ठीक है। For some mediums which can conduct electricity, खुद ब खुद जो मीडियम इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकते हैं without affecting lasers activity, electrical pumping is being used. Simple भाषा में ऐसे कई सारे मीडियम्स होते हैं, आगे जाकर हम उसके टाइप्स भी पढ़ रहे होंगे। कई सारे मीडियम्स है जहां पे खुद ब खुद, है ना, खुद ब खुद कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करेंगे विदाउट अफेक्टिंग। देखो laser की मेन एक्टिविटी अफेक्ट नहीं होनी चाहिए, इस बात का ख्याल रखना है अपने को, ठीक है। इन केस ऑफ गैस, है ना, इन केस ऑफ गैस, अभी देखो गैसेस के भी कई सारे HENE laser वगैरह आगे जाके आने वाला है। <laughs> चलिए चलिए, in case of gas medium a gas is ionized by, ionized पढ़ा होगा ना 11th 12th में, वही आयोनाइज्ड बाय आयंस के माध्यम से पढ़ा जाता है वो। Okay, gas is ionized by a pulse of high voltage of electricity. Gas को आयोनाइज्ड किया जाएगा किसकी मदद से? हायर इलेक्ट्रिकल वोल्टेजेस या फिर हाई वोल्टेज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी से उसको बिल्कुल भी आयोनाइज किया जाएगा। किसको? गैस को। कौन से मीडियम में? गैस मीडियम में। समझ रहे हो? बेहतर पॉइंट बाय पॉइंट सारे आंसर रेडी करके दे रहा हूं। नोटबुक, किताब और पेन लेके बैठना, ऐसे आने का नहीं बाबा जी की दरबार में। समझ रहे हो मेरी बात को? हाँ ठीक है ठीक है। चलिए थोड़ा और डिटेल में देखते हैं। The current flowing through the gas, अभी ऑब्वियसली गैस मीडियम के अंदर हम क्या करते हैं, हायर वोल्टेज लगाते हैं, हायर इलेक्ट्रिकल वोल्टेज लगाते हैं, सो that gas ionised किया जाएगा। और उसके current flowing through the gas, gas के अंदर जो करंट फ्लो होगा क्या होगा, excites the atom to the upper most level. Atom को अपर मोस्ट लेवल पे क्या करेगा, एक्साइट कर रहा होगा। Absolutely. From this level the atom jumps to metastable state. Atom क्या करता है, बोला था ना यार, अपर लेवल पे जाने के बाद वो सीधा सीधा मेटास्टेबल जैसे फील करेगा। और जब मेटास्टेबल जैसे फील करता है जनाब, creating a state of population inversion. सीधी बात, सही कहा, नो बकवास। क्या होता है, पंप होता है, ऊपर जाता है, ऊपर जाके मेटास्टेबल जैसे फील कराता है और सीधा फिर उसको, हाँ नहीं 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 नहीं, बहुत एनर्जी नहीं है मेरे पास, अब एनर्जी कम हो रही है, वो सीधा आता है उसके लोअर एनर्जी स्टेट पे। जब लोअर एनर्जी स्टेट पे आएगा, फोटोन को रिलीज कर देगा, और रिलीज करते करते उसी को बोलते हैं पॉपुलेशन इन्वर्जन। देखो पॉपुलेशन इन्वर्जन वाला जो वीडियो मैंने बनाया है, है ना, सेशन नंबर 3, सेशन नंबर 4, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको जाकर आज के आज ही देखना है, नहीं देखा है तो सच बता रहा हूँ, ठीक है।
Electrical pumping is also used in case of semiconductor laser medium. देखो गैस मीडियम के लिए हो गया, सॉलिड लिक्विड के लिए तो होता ही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन सर सेमीकंडक्टर मीडियम के लिए क्या सिनारियो है? तो ऑब्वियसली सेमीकंडक्टर मीडियम के लिए भी अपना इलेक्ट्रिकल पंपिंग बहुत ज्यादा यूजफुल है। चलो इसको थोड़ा नजर करते हैं। देखो ये कौन सी स्टेट है हमारी? E1 state बोलेगा तो लोअर एनर्जी स्टेट। यहां से सीधा सीधा ये कहां पहुंचता है? हायर एनर्जी स्टेट पे पहुंचता है। नाम क्या है उसका? E2। नामकरण कर देने का, सीधा सीधा हायर एनर्जी स्टेट कहा जाता है E2। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट, आपको लगता रहेगा सर सेमीकंडक्टर है, है ना, वहां पे चार्ज कैरियर्स होते हैं, एटम नहीं होते हैं, क्या करेंगे? बताता हूँ, सारे सवालों का जवाब देने के लिए आया हूँ। और जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाने वाले उसका जवाब तो बाबा जी ने ऑलरेडी बहुत बेहतर तरीके से रेडी रखा है। In case of semiconductor atoms are not excited, atom excite नहीं हो रहे होंगे, समझ रहे हो, वहां पे एक्साइट हो रहे होंगे। देखिए एटम एक्साइट नहीं होंगे, बट the charge carriers, कौन कौन होते हैं चार्ज कैरियर्स बताई दो। अरे सुनना चाहता हूँ, कम ऑन बताई दो, चार्ज कैरियर्स कौन होते हैं? अरे नहीं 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 बाबा जी चार्ज कैरियर नहीं है, बाबा जी खुद चार्ज है। चार्ज कैरियर्स होते हैं इलेक्ट्रॉन्स एंड होल्स। देखा तो होगा ना, ओए होए होए, ये ऐसे वाले और ऐसे वाले, जी हाँ, इलेक्ट्रॉन्स एंड होल सेमीकंडक्टर, प्यारा टॉपिक, मेरे दिल के बहुत करीब वाला टॉपिक है यार ये। ठीक है, carriers are excited such as electrons and holes, समझ रहे हो। तो चार्ज कैरियर्स यहाँ पे एक्साइट हो रहे होते हैं क्योंकि इसके अंदर एटम्स नहीं होते। कहाँ पे? सेमीकंडक्टर के अंदर, समझ रहे हो मेरी बात को। लेकिन गैस मीडियम के अंदर excites the atom to the uppermost level. अलग अलग चीजें, अलग अलग मीडियम्स ध्यान में रखना, समझ रहे हो मेरी बात को। ऑप्टिकल पंपिंग सही सारी जगह पे, इलेक्ट्रिकल पंपिंग ऐसे ही जगह पे जो इलेक्ट्रिक करंट को झेल सकते हैं, समझ रहे हो। लिखा तो था, देखो ना, electrical pumping is a method of laser pumping that uses an electric current. Electric current जो इस्तेमाल कर सकते हैं वही लोग इलेक्ट्रिकल पंपिंग को कैरी कर सकते हैं। सीधी बात है रे, सीधी बात है, नाम से ही झलक रहा है इसका काम। ओहो हो हो, कम ऑन एवरीबॉडी, नाम से ही झलक रहा है
इसका काम। चलिए चलिए, कोई दिक्कत नहीं है। आगे वाला डायलॉग खतरनाक है, ठीक है बताऊंगा, टेंशन मत लीजिए। सर हो गया पंपिंग तो हो गया, ऑप्टिकल पंपिंग हो गया, इलेक्ट्रिकल पंपिंग हो गया। अब थोड़ी बात करते हैं ये जो भी चीजें है ना, ये कहाँ कहाँ होती है। तो इसको होने के लिए एक सिस्टम बनाई जाती है जिसका नाम है एक्टिव सिस्टम। क्या नाम है? Active system. अब ये एक्टिव सिस्टम एग्जैक्टली क्या बोलती है थोड़ा समझते हैं यार।
A system in which population inversion, आप सोचते रहोगे सर हर टॉपिक में पॉपुलेशन इन्वर्जन घुसा रहे हो, ऐसे चलेगा क्या? पॉपुलेशन इन्वर्जन ही laser कंडक्ट करने का, laser एमिट करने का सबसे बड़ा रीजन है यार। इसलिए मैं कह रहा हूँ I really recommend you population inversion वाला वीडियो कंपलसरी हर बंदे ने देखना है, कंपलसरी, ठीक है। Population inversion is achieved is called as an active state. उस पर्टिकुलर स्टेट पे जहां पे पॉपुलेशन इन्वर्जन अचीव किया जाता है उसको बोलते हैं एक्टिव स्टेट या फिर एक्टिव सिस्टम, ठीक है। The active medium consist of, active system है ना यार, तो जो सिस्टम है उसमें क्या होगा, मीडियम होगा, तो उसको क्या बोलेंगे, एक्टिव मीडियम। तो active medium consist of a collection of atoms. Obviously ये कलेक्शन ऑफ एटम्स होंगे, मॉलिक्यूल्स होंगे, आयंस होंगे, है ना, क्योंकि अलग अलग जगह पे है ना भाई, गैस में कोई अलग, सेमीकंडक्टर में कोई अलग, सॉलिड में कोई अलग, समझ रहे हो। Active medium consist of collection of atoms, molecules और ions, and these are able to amplify the light waves. हम ये सारा सब कुछ क्यों कर रहे हैं? ऑब्वियसली इस पर्टिकुलर मोनोक्रोमैटिक लाइट का वेवलेंथ बढ़ाने के लिए, एंड इसके कारण इसको बोलते हैं एम्पलीफाई the light wave. तो जो ऐसे पर्टिकुलर मॉलिक्यूल्स है, आयंस है, एटम्स है, वही रख के फायदा है। जो एम्पलीफाई नहीं कर पा रहे उनकी भीड़ जमा करके क्या ही फायदा, समझ रहे हो। तो obviously active medium consist of, statement को समझिए, एक्टिव मीडियम कंसिस्ट ऑफ मतलब consist of collection of atoms, molecules, ions which are able to amplify the light waves. इतना सिंपल है जनाब, ठीक है। The state of a system बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। देखो जहां पे पॉजिटिव होता है ना जनाब, वहां पे नेगेटिव पक्का होता है। अब ये नेगेटिव इस पर्टिकुलर जगह पे कहां पे, वो चीज समझते हैं। The state of a system in which population of higher energy state, population N2 पकड़ रहा हूं मैं, ठीक है, और उसके लिए हायर एनर्जी स्टेट E2 पकड़ रहा हूं मैं, ठीक है ना। Population N2 of higher energy state E2 is greater than the population of N1 of lower energy state E1। E1 इधर लोअर एनर्जी हायर एनर्जी, क्या बोला अच्छे से, कम ऑन अच्छे से, lower energy E1, higher energy E2, इधर का पॉपुलेशन N1, इधर का पॉपुलेशन सही कहा N2, बस मेरा काम हो गया। Are called as negative temperature state. ऊपर की पॉपुलेशन ज्यादा है, नीचे की पॉपुलेशन कम है, समझ रहे हो, उसको क्या बोलते हैं, नेगेटिव टेम्परेचर Negative temperature state. क्योंकि क्या होता है ना, जब भी नीचे लोअर एनर्जी स्टेट पे ज्यादा पॉपुलेशन होगी तभी तो जाके ऊपर पंप कर पाएंगे। अब इधर की पॉपुलेशन कम हो गई, इधर ज्यादा हो गई, इधर भीड़ हो गई, जगह ही नहीं है, तो इधर वाला इधर जा सकता है क्या? नहीं जा सकता, इसलिए उसको बोलते हैं नेगेटिव टेम्परेचर स्टेट। तो ये दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑप्टिकल पंपिंग, इलेक्ट्रिकल पंपिंग, और ये जहां पे हो रहा होगा वो कहते हैं एक्टिव सिस्टम्स। अब आगे जाके अपन टाइप्स पढ़ रहे होंगे लेजर्स के, लेकिन अपनी नेक्स्ट सेशन के अंदर छोटा छोटा सेशंस जानबूझ के बना रहे हैं ताकि आपको देखने के लिए मजा आ जावे। एक एक दिन में एक एक टॉपिक भी कवर करते हो, एक हफ्ते में पूरा चैप्टर हो जाएगा, 3-4 हफ्ते में सारा सिलेबस हो जाएगा, चिंता नहीं, बल्ले बल्ले हो जाएगी। ठीक है जी, तो मिलते हैं इतनी ही जोश जुनून ताकत के साथ, लेकिन उसके पहले सब्सक्राइब करना ना भूलना। Bye bye, take care and thank you so much guys.